अब आप जंगल सफारी का मज़ा कानपर के जू में भी ले सकते हैं सहर के वीचों बीच और गंगा नदी के नजदी बना जू प्रकृतिक सौंदर के लिहासे अकरसर का केंद्रे सैक्डो एकड में बने इस चलिया घर में घर्य जंगलों की होने की वज़े से इसे अक्सीजन चेंपर भी कहा जाता है इस चलिया घर में आप पपर से बाग देंदुआ बालो के अड़ाई को मचली घर्व तितली घर्व को देखने को मिल जाएगा और बाल ट्रेन के सवारी क इन जानुरों का दिदार कर सकते हैं जिडिया घर में एंटीरी करते हुए ता एडवेंचर पार्क देखने को मिलता है या कानपर का पहला पार्क है जा हैंगिंग राइट चिक जैक राइट रोग कमांडों ड़िया से एडवेंचर में बच्चे वा बड़े हवा में रसी क में सारे कमांडों की नेट ट्रेन का नभव करते दिखाई देगे अगर में करीबन 15 वर्षों के बाद जंगल सफारी खोली गई है वहीं जंगल सफारी में गूमने के लिए आपको सो रुपय का टिकेट कटा कर 12 लोगों का गुरुद बनाकर गाइड की निग्रहनी में जा करते ही आपको गने जंगल नजरा जाएंगे जंगल सफारी में भारती सिहाई कोब्रा मोराजगर बिच्चु कछवा थमिन साप गे बन बिलाद विदेशी पंची मगरमज गडिया कछवा देखने को मिलेगा अधरा पाल है और हमारा ओगनाज़शन है स्पाउट जो वाडिलाफ कन्जरवेशन के लिए काम कर रहा है कानपूर ने इसी के अंडर में हमले ने तो के सार्थ ये जू सफारी के लिए हम लोग ने तायप किया है और इसी में हम लोग गुरुप्स का सफारी टूर यहां प सब बताते हैं आपे इंचे देखिए लगभग ने टूरिस्ट देली परजन लगभादी का अभी देखिए आपके अलाबा आपके अलाबा और भी क्या यहां पर कोई गाइड होगा रहे है कि इसकेंड देखिए में लगभग डेली बेसिस पे 60-70 करके आ रहे हैं लोग तो इ हैं दोनों ही पाडनर है रिशव है और मैं हूँ रिशव पांडे नाम है अब विरल पॉल हूं तो हम दोनों ही इन टूर्स को कंड़क्ट कर रहे हैं यहां पर कि उन्हें यहां के पसूपच्छियों के बारे में बताते हैं वह सवदानी बरतने की बात भी कहते हैं इस पहुचा सकते हैं कानपुर्ट से सही होगी मैं सुनकर के साथ आदर सिर्वास्तप की रिपोर्ट